जोहार, मैं AnandKumar और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat.
दोस्तों, champai soren मंत्रिमंडल का आज विस्तार हुआ और जैसी चर्चा थी कि कांग्रेस कोटे के मंत्रियों में बदलाव होगा, वैसा कुछ देखने को नहीं मिला। बन्ना गुप्ता, रामेश्वर उरांव और बादल ने दोबारा शपथ ले ली। हालांकि कांग्रेस के विधायक कुछ घंटे तक नाराज रहे, लेकिन उनको मना लिया गया, ऐसा बताया गया। और राजभवन में कांग्रेस के कोटे के उन्हीं तीन मंत्रियों ने शपथ ली जो Hemant Soren सरकार में शामिल थे। झारखंड मुक्ति मोर्चा कोटे के मंत्रियों में बदलाव हुआ। जोबा मांझी को ड्रॉप कर दिया गया है और Basant Soren नए मंत्री के रूप में शामिल हुए हैं और जोबा मांझी की जगह पर दीपक बिरुआ, चाईबासा के विधायक, झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक दीपक बिरुआ शामिल हुए। तो मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया, शपथ हो गया और साथ ही विभागों का बंटवारा भी मुख्यमंत्री champai soren ने कर दिया है। दोस्तों, आठ नए मंत्रियों को शपथ दिलाए जाने के साथ ही मुख्यमंत्री champai soren ने विभागों का बंटवारा भी कर दिया है। कांग्रेस के मंत्रियों के विभागों में कोई फेरबदल नहीं किया गया है, यानी रामेश्वर उरांव, बन्ना गुप्ता और बादल के मंत्रालय, उनके विभाग वही रहेंगे जो Hemant Soren के कार्यकाल में थे। पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren के जिम्मे रहे विभागों में पथ, भवन और जल संसाधन जैसे महत्वपूर्ण विभाग उनके छोटे भाई Basant Soren को दिए गए हैं। वहीं Baby Devi से शिक्षा एवं उत्पाद विभाग हटाकर उनको महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग दिया गया है। इसी तरह champai soren के जिम्मे जो विभाग Hemant Soren सरकार में थे, यानी कल्याण और परिवहन, वे नए मंत्री दीपक बिरुआ को दे दिए गए हैं। सत्यानंद भोक्ता की बात करें तो उनको ज़बरदस्त फ़ायदा हुआ है और श्रम के साथ उनको उद्योग विभाग दे दिया गया है। उद्योग विभाग एक बड़ा विभाग है, तो आरजेडी के खाते में एक विभाग और बढ़ गया है। विभाग इस प्रकार हैं। मुख्यमंत्री champai soren के पास कार्मिक, प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग, गृह विभाग कारा सहित, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी, संसदीय कार्य सहित एवं वैसे सभी विभाग जो किसी दूसरे को आवंटित नहीं किए गए हैं उनके पास रहेंगे। आलमगीर आलम के पास ग्रामीण विकास विभाग और ग्रामीण कार्य विभाग और इसके साथ पंचायती राज विभाग जो पहले से उनके साथ था वो रहेगा। सत्यानंद भोक्ता को श्रम नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास तथा आज एक नया विभाग जोड़ दिया गया, उद्योग विभाग। रामेश्वर उरांव को दिया गया है वित्त योजना एवं विकास, वाणिज्य कर एवं खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग। ये विभाग पहले भी रामेश्वर उरांव ही देख रहे थे। नए नवेले मंत्री दीपक बिरुआ को अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग, अल्पसंख्यक कल्याण को छोड़कर एवं परिवहन विभाग दिया गया है। ये विभाग Hemant Soren सरकार में champai soren संभाल रहे थे। बन्ना गुप्ता जमशेदपुर पश्चिमी के विधायक हैं, आज शपथ ली है। उनके पास स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग तथा आपदा प्रबंधन विभाग रहेगा, पहले भी यही था। बादल को कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग मिला है, पहले भी यही था। मिथिलेश ठाकुर के पास भी पेयजल एवं स्वच्छता विभाग है, लेकिन उनके साथ उत्पाद एवं मद्य निषेध जोड़ दिया गया है, यानी शराब के साथ पानी दोनों उनके पास रहेगा। Basant Soren पथ निर्माण, भवन निर्माण एवं जल संसाधन विभाग के मंत्री होंगे। हफीजुल हसन अल्पसंख्यक कल्याण, निबंधन एवं पर्यटन, कला संस्कृति एवं खेलकूद विभाग के मंत्री होंगे और Baby Devi महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग संभालेंगी। तो ये मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा हो गया है और Basant Soren को पहली बार में ही पथ और भवन जैसे बड़े विभाग मिले हैं, लेकिन नगर विकास विभाग, खनन विभाग, फॉरेस्ट, ये सब जैसे बड़े विभाग हैं अभी मुख्यमंत्री champai soren के पास ही रहेंगे। इसके साथ ही उनके पास कार्मिक विभाग भी है, गृह विभाग भी है, तो ये सब हैं। लेकिन मज़ेदार बात यह है, दिलचस्प बात यह है कि कांग्रेस कोटे के मंत्रियों के विभागों में कोई फेरबदल नहीं किया गया है। हालांकि राजद कोटे से मंत्री सत्यानंद भोक्ता को एक अतिरिक्त विभाग दिया गया है और साथ में बैजनाथ राम को मंत्री बनाए जाने की चर्चा थी। ये कहा जा रहा था कि अनुसूचित जाति कोटे से बैजनाथ राम को मंत्री बनाया जा सकता है। ऐसी बातें भी कही जा रही हैं कि मंत्रियों की जो शपथ बनाने, मंत्रियों के शपथ लेने की जो सूची थी उसमें बैजनाथ राम का नाम शामिल था। राजभवन से उनके नाम का जो मंत्रियों के लिए वारंट इशू होता है शपथ के लिए, वो भी इशू हो गया था, लेकिन अंतिम समय में कांग्रेस ने विरोध कर दिया और कहा कि बारहवें मंत्री का पद कांग्रेस को मिलना चाहिए और इस बात पर विवाद होता देखकर बैजनाथ राम को ड्रॉप कर दिया गया, यानी बैजनाथ राम की ट्रेन अंतिम समय में छूट गई। बेचारे मंत्री बनते बनते रह गए। हालांकि बैजनाथ राम पहले मंत्री रह चुके हैं भाजपा की सरकार में। दूसरी बात यह रही कि कांग्रेस कोटे के मंत्रियों को बदले जाने की चर्चा हो रही थी। दीपिका पांडे सिंह, भूषण बाड़ा जैसे लोगों की चर्चा भी हो रही थी, लेकिन आखिरकार तीनों मंत्री जो Hemant Soren की सरकार में थे, रामेश्वर उरांव, बादल और बन्ना गुप्ता, रह गए, उनको शपथ दिलाई गई और इसको लेकर कांग्रेस के विधायकों में नाराजगी देखने को मिली। रांची के सर्किट हाउस के कमरा नंबर 107 में करीब 10 विधायकों ने 2 घंटे तक मीटिंग की, अपनी नाखुशी का, नाराजगी का इजहार किया। हालांकि बाद में प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, विधायक दल के नेता आलमगीर आलम और प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने विधायकों से बात की, उनको मनाया गया और फिर उनको शपथ ग्रहण समारोह में ले जाया गया। हालांकि विधायकों की नाराज़गी पूरी तरह से दूर नहीं हुई है और बताया जाता है कि विधायक दिल्ली जाएंगे, आला कमान को अपनी भावनाओं से, अपनी नाराज़गी से अवगत कराएंगे। लेकिन फिलहाल मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया champai soren के और मंत्रियों को विभाग भी बांट दिए गए हैं। अभी तक के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए, धन्यवाद, नमस्कार।